जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amrit Academy पे। हम लोग अपना CTET Paper 2 के लिए मैथ साइंस का कोर्स चला रहे हैं, जिसमें से हमने कई सारे चैप्टर को और कई सारे प्रैक्टिस सेट को करा रखा है और हमने प्लेलिस्ट बना रखा है CTET TARGET 2024 के नाम के। और अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप चैनल पे जा कर के उसे विज़िट कर सकते हैं, ठीक है। और आज की क्लास में हम लोग MOTION चैप्टर के बारे में देखेंगे और इसकी थ्योरी को डिस्कस करेंगे और इससे रिलेटेड बहुत सारे हमने एमसीक्यूज़ ले रखे हैं जो प्रीवियस ईयर और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर से क्वेश्चंस लिए हुए हैं, उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आ जाइए, सबसे पहले हम लोग इसे देख लेते हैं कि क्या-क्या आज की क्लास में हम करने वाले हैं। और मैंने यहाँ पे पूरा प्रॉपर लिखे हुए नोट्स जो हैं टाइप करके यहाँ पे लगा रखे हैं, इसे भी आप लोग देख लीजिएगा, मैं आसान भाषा में इसे समझा भी दूंगा, ठीक है। देखिए इसमें क्या-क्या है, हमने ये सारे टॉपिक ले रखे हैं और ग्राफ से क्वेश्चन बनते हैं वो ले रखे हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे देखिए हमने एमसीक्यूज ले रखे हैं जो बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जाम्पलर से एनसीईआरटी के, ठीक है। तो आ जाइए आज की वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि इस सीरीज़ को मैं कंप्लीट करने वाला हूँ पूरे मैथ साइंस को। और यहाँ से आप समझ लीजिए हंड्रेड परसेंट आप लोगों के जितने भी क्वेश्चंस आने वाले हैं साइंस से और मैथ से वो मिल जाएंगे, ठीक है। तो आ जाइए क्वेश्चन को शुरू करते हैं अपने टॉपिक को। देखिए MOTION की बात करते हैं, ये एनसीईआरटी का कंटेंट है। सबसे ज़्यादा ब्रॉड में देखा जाए तो क्लास नाइन्थ की एनसीईआरटी में है ये। अगर देखो MOTION की बात करें, MOTION जिसको हिंदी में हम गति कहते हैं, ये क्या होता है, MOTION क्या होता है, किसी मतलब समय के साथ किसी भी वस्तु या ऑब्जेक्ट की पोजीशन में जो परिवर्तन आता है उसे हम लोग MOTION कहते हैं, ठीक है ना। और MOTION के लिए हमें एक रेफरेंस पॉइंट की ज़रूरत पड़ती है। किसकी पड़ती है? रेफरेंस पॉइंट। जैसे आ, कोई वस्तु MOTION में है कि नहीं है, या दो फैक्टर पर डिपेंड करता है कि हम किसके रेफरेंस में चीज़ों को देख रहे हैं, ठीक है ना। जैसे डेफिनेशन तो हमने बता दिया कि समय के साथ वस्तु की स्थिति में परिवर्तन MOTION कहलाता है, ठीक है। जैसे ये मेरे हाथ में पेन है, अगर ये अभी इसे से स्टेबल पड़ी हुई है, ठीक है ना, तो इसमें कोई MOTION नहीं हो रहा है। जैसे टाइम, टाइम तो रुकने वाला नहीं है, टाइम तो कंटिन्यूअस चलता रहेगा, लेकिन मैं इसकी स्थिति को अगर मूव करा करके कहीं और लेके जाता हूँ इस तरह से, तो अब ये MOTION में आ गया, ठीक है ना। तो ये अपनी पोजीशन को चेंज कर दिया, तो इसे हम लोग MOTION कहते हैं। अब देखिए क्या रेफरेंस से क्या मतलब है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि अगर कोई ट्रेन है, कोई ट्रेन जा रही है और एक बंदा प्लेटफॉर्म पे खड़ा हुआ है, ट्रेन के अंदर मान लो दो सीट है, आमने सामने दो पर्सन बैठे हुए हैं, ठीक है। तो जो बंदा प्लेटफॉर्म पे खड़ा हुआ है उसके रेफरेंस में अगर देखा जाए तो ट्रेन के अंदर बैठे हुए दोनों पर्सन किस में है, MOTION में है, ठीक है। लेकिन वहीं अगर हम देखें, ये सपोज ये रहा एक पर्सन यहाँ बैठा है, एक यहाँ पे बैठा हुआ है, ठीक है ना। ट्रेन ये प्लेटफॉर्म के रेफरेंस पे तो दोनों MOTION में थे क्योंकि पूरी ट्रेन जो है MOTION कर रही है। वहीं अगर हम देखें इस बंदे के रेफरेंस में इस बंदे की पोजीशन को देखें तो कोई चेंजेस नहीं आया। पहले भी वो उसी सीट पे बैठा था, अभी भी उसी सीट पे बैठा हुआ, तो ये इसके का रेफरेंस में क्या है, रेस्ट में है। तो MOTION क्या है, कैसे डिसाइड होता है, एक रेफरेंस से दिखा, देखा जाता है कि कोई ऑब्जेक्ट MOTION में है या फिर रेस्ट में है, ठीक है ना। तो I hope ये चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी, ठीक है। आज ये यहाँ पे देखिए मैंने पूरा नोट्स लगा रखा है, इसे आप लोग पढ़ सकते हैं। मैं आसान भाषा में सारी चीज़ों को समझाता जाऊंगा, ठीक है ना। अब देखिए MOTION हो गया, उसके बाद हम लोग देख लेते हैं, इसमें आता है, देखिए MOTION में भी दो तरह के MOTION होते हैं, एक होता है यूनिफॉर्म MOTION, एक होता है नॉन यूनिफॉर्म MOTION, ठीक है ना। ये क्या होते हैं, देखिए क्या कह रहा है, when an object cover equal distance in equal interval of time. मतलब यूनिफॉर्म MOTION से मतलब ये है कि मान लो आप किसी रास्ते पे इस तरह से जा रहे हो, ठीक है ना, पहले पाँच मिनट में आपने टेन मान लो पाँच सौ मीटर ट्रेवल किया, आधा किलोमीटर पाँच मिनट में ट्रेवल किया, फिर अगले आने वाले पाँच मिनट में फिर से आपने आधा किलोमीटर ट्रेवल कर लिया, फिर पाँच मिनट में आने वाले में फिर से आधा मीटर ट्रेवल कर लिया। मतलब आप हर एक टाइम इंटरवल में, सेम टाइम इंटरवल में सेम डिस्टेंस ट्रेवल कर रहे हो। तो इस तरह का जो MOTION होता है उसे हम लोग यूनिफॉर्म MOTION बोलते हैं। मतलब एक समान गति से आप चल रहे हैं, जितना समय है, जितना पहले समय में उस समय यूनिट में चले थे उतना ही आने वाले समय यूनिट में आप ट्रेवल कर रहे हैं, तो इसे हम लोग यूनिफॉर्म MOTION बोलते हैं, ठीक है ना। अगर यहीं पे मैं बात करता हूँ नॉन यूनिफॉर्म MOTION की, तो इसमें क्या होता है, अगर टाइम इंटरवल को फिक्स रखा जाए पर स्पीड क्या होती है, चेंज होती जाती है, डिस्टेंस अलग-अलग ट्रेवल करते हैं, तो ऐसे MOTION को हम लोग नॉन यूनिफॉर्म कहते हैं, ठीक है। जैसे मान लो सपोज पाँच मिनट के पहले पाँच मिनट में हम चले 500 मीटर, आने वाले नेक्स्ट पाँच मिनट में मैं चल चुका हूँ 1000 मीटर, अगले पाँच मिनट में फिर चल चुका हूँ 1500 मीटर। तो देखिए टाइम इंटरवल तो पाँच पाँच मिनट का हमने लिया है, लेकिन जो डिस्टेंस हम लोग ट्रेवल कर रहे हैं ये फिक्स नहीं है, 500 मीटर, 1000 मीटर, 1.5 किलोमीटर इस तरह से ट्रेवल कर रहे हैं। तो इस तरह का जो MOTION है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, नॉन यूनिफॉर्म MOTION कहते हैं, असमान गति कहते हैं, ठीक है ना। ये चीजें आप लोग समझ गए होंगे। अब इसमें थोड़ा सा एक चीज आता है, टॉपिक आता है डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट। वैसे यहाँ पे मैंने ये चीज़ें दोनों चीज़ें लगा रखा है, ये पढ़ लीजिएगा, मैं समझा देता हूँ कि क्या होता है डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट। एक मिनट मैं थोड़ा सा सादा पेज ले लेता हूँ जहाँ पे आप लोगों को ये पॉइंट बता सकूँ। चलो यहाँ पे मैं समझा देता हूँ, ठीक है। देखिए डिस्टेंस क्या होता है, एक सेकेंड। डिस्टेंस, डिस्टेंस का मतलब होता है आप किसी भी रास्ते पे चल रहे हो, ठीक है ना, जो एक्चुअल में जितनी ट्रेवल करते हो दूरी को, वो डिस्टेंस कहलाता है। सपोज जैसे मान लो एक पर्सन ये ए पे खड़ा है, यहाँ पे कोई बी पर्सन खड़ा है, यहाँ पे सी पर्सन खड़ा है।
ये यहाँ से चला बी के पास गया, बी से सी के पास चला जाता है, ठीक है ना। सपोज तीन दोस्त हैं, ए जो है ट्रेवल करना शुरू किया, पहले बी के घर गया, बी से सी के घर गया, तो ये जो एक्चुअल में ट्रेवल किया, मान लो ये पाँच से पाँच चलता है, ये सॉरी पाँच नहीं, इसको चार चलाते हैं, ये चार मीटर चला, ये तीन मीटर चला, तो ये टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई, जितना ये एक्चुअल में चला हुआ है, पहले ए से बी गया, ये और ये गया, ठीक है ना, तो ये टोटल डिस्टेंस हो गई इसके, जितना ट्रेवल किया पाँच और ये चार और तीन सात, सात मीटर इसने टोटल डिस्टेंस चला, इसे बोला जाता है डिस्टेंस, ठीक है ना, <clears throat> या दूरी, इसको हिंदी में दूरी भी कहते हैं, ठीक है ना। ये हमारा डिस्टेंस हो गया। अब बात करते हैं डिस्प्लेसमेंट की। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है between initial point and final point, मतलब जहां से आपने यात्रा शुरू करी है और जहां पे यात्रा को समाप्त की है उनके बीच की जो मिनिमम से मिनिमम दूरी होगी उसे को हम लोग डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। जैसे सपोज ए को यहाँ से चल करके सी तक जाना था फाइनली, ठीक है ना, बट ये घूमते घूमते गया तो ये तो डिस्टेंस में काउंट हो गया, लेकिन इसको डायरेक्टली अगर यहाँ से कोई रास्ता मिल जाए यहाँ तक जाने को, तो ये जो हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट हो गया। सपोज ये पाँच मीटर है तो इस ए से बी सी तक जाने का जो डिस्प्लेसमेंट हो गया वो पाँच मीटर हो गया, ठीक है ना। अब डिस्टेंस से रिलेटेड कुछ और बातें हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। जो हमारा डिस्टेंस होता है उसमें मैग्नीट्यूड तो होता है पर उसकी दिशा नहीं होती है। कुल मिलाकर के इसे हम लोग स्केलर क्वांटिटी बोलते हैं। स्केलर क्वांटिटी, स्केलर क्या होता है, जिसमें दिशा नहीं होता, केवल मैग्नीट्यूड होता है। मैग्नीट्यूड क्या होती है, जैसे मैं बोल दूं कि कोई व्यक्ति है पाँच किलोमीटर उसके घर से स्कूल की दूरी है, तो ये जो पाँच नंबर लिखा हुआ है इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, मैग्नीट्यूड बोला जाता है, ठीक है ना। अब हमें डायरेक्शन नहीं पता है तो वो स्केलर हो गया। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि डिस्टेंस कैसी यूनिट है, तो आप बताओगे क्या, स्केलर, मतलब अदिश राशि है, ठीक है। वहीं अगर हम लोग डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं तो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट ये होता है, इसको हिंदी में हम लोग विस्थापन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, विस्थापन, ठीक है। ये एक सदिश राशि, राशि या फिर वेक्टर क्वांटिटी से बोलते हैं, वेक्टर क्वांटिटी। इसमें मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी होता है कि किस डायरेक्शन में चला हुआ है, ठीक है ना। तो I hope आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी। ये सारे पॉइंट पिछले स्लाइड्स में पूरा लिखे हुए हैं, आप वहां से भी पढ़ सकते हैं और यहाँ मैं समझा देता हूँ चीज़ों को, ठीक है। तो डिस्टेंस क्या होता है, अदिश राशि है, और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ है, जो डिस्टेंस होता है हमारा ना, डिस्टेंस ये कभी भी जीरो नहीं हो सकता। आपने अगर सोच भी लिया, थोड़ा सा भी ट्रेवल किया, तो वो डिस्टेंस में, दूरी में काउंट हो जाता है। और एक चीज़ ये याद रखो कि डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव होता है और मोर देन जीरो ही होगा। थोड़ा सा भी आपने ट्रेवल किया तो वो डिस्टेंस में काउंट हो जाएगा। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं डिस्प्लेसमेंट की, जिसे हम लोग विस्थापन कहते हैं, तो देखो विस्थापन क्या होता है, विस्थापन पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी होता, हो सकता है, इवन जीरो भी हो सकता है। जीरो भी हो सकता है कि हमने कुछ भी ट्रेवल ना किया हो, विस्थापन उसका किसी ऑब्जेक्ट का जीरो हो सकता है। अच्छा, अब हम जीरो विस्थापन पे थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं कि क्या होता है जीरो विस्थापन। एक सेकंड, मैं अपने प्रीवियस स्लाइड पे आ जाता हूँ, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे डेटा लिखे हुए हैं। आ जाइए, देखिए यहाँ पे है चीज़ें, एक सेकंड, ये रहा। अब देखिए, जैसे मान लो कोई पर्सन है, ये ए रहा, अब ये कोई पार्क है, सपोज सर्कुलर पार्क है, सर्कुलर का मतलब गोले वाला पार्क है, ठीक है ना। यहाँ ए पॉइंट से चला और ये घूमता घूमता वापस फिर ए पॉइंट पे आ गया, ठीक है ना। तो जिस हमने क्या बताया था, इसका इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट दोनों एक ही हो गया। तो हमने डिस्प्लेसमेंट क्या बताया था कि इनिशियल और फाइनल के बीच की मिनिमम डिस्टेंस। जब इनिशियल और फाइनल दोनों एक ही पॉइंट पे हो गया तो यहाँ तो मिनिमम डिस्टेंस जीरो हो गया। इट मीन्स अब डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया इसका, ये शून्य हो गया, जीरो। तो ये कंडीशन होती है जब डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाता है, ठीक है। अगर हम लोग बात करते हैं नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट कब आता है, तो नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट की बात करें, जैसे कोई स्प्रिंग है, कई बार स्प्रिंग को हम लोग जब खींचते हैं तो उसकी डिस्टेंस तो बढ़ जाती है, लेकिन वो फाइनली जब मर्ज अंदर की तरफ आती है तो वो क्या करता है, अपने एक्चुअल पहले जितनी डिस्टेंस थी उससे भी कम हो जाता है। तो उस कंडीशन में जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो नेगेटिव हो जाता है, ठीक है ना। तो इससे आप लोगों को ये बस तीन बातें याद रखनी है, क्या कि जो डिस्प्लेसमेंट होता है पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, एज वेल एज जीरो भी हो सकता है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे, ठीक है ना। ये हमने देख लिया। अब हम लोग देख लेते हैं अपने स्पीड के बारे में, जिसको हिंदी में हम लोग चाल बोलते हैं, ठीक है ना। इसमें देखो क्वेश्चन ज़्यादातर जो बनता है एवरेज स्पीड से बनता है, ठीक। तो देखिए यहीं पे मैं रब करके इन चीज़ों को फिर से लिख देता हूँ, यहाँ पे मैं रब कर देता हूँ। देखिए यह नोट्स है, आप लोग नोट्स को पढ़ सकते हैं, इसमें मैंने सारी चीज़ें डिटेल में लिख रखी है, ठीक है, और ज़्यादा आप लोगों को मेहनत नहीं करनी होगी। ये देखिए, अगर हम बात करते हैं स्पीड की, स्पीड क्या होती है, इसी को हम लोग हिंदी में बोलते हैं चाल। ये बचपन से आप लोगों ने फार्मूला पढ़ा होगा कि चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा में समय, ठीक है ना। तो ये होती है हमारी डिस्टेंस अपान टाइम, इसी को डिस्टेंस अपान टाइम भी लिखा जाता है। अब अगर हम इसके यूनिट की बात कर लेते हैं तो स्पीड या चाल की यूनिट क्या होगी, डिस्टेंस की यूनिट क्या होती है, डिस्टेंस किसमें मेजर किया जाता है, मीटर में, ये मीटर में मेजर किया जाता है। टाइम को मीटर मेजर किया जाता है सेकंड में, ठीक है ना। तो इसकी यूनिट हो जाएगी मीटर पर सेकंड, इसको मीटर पर सेकंड इस तरह से लिखा जाता है। बाकी डिटेल हमने बता दिया।
अब देखिए ये चीजें हो गई। अब वहीं पे अगर हम लोग देखो, अगर ये जो डिस्टेंस है इसके साथ डायरेक्शन मतलब दिशा भी जुड़ जाए तो इसी जो स्पीड है, जो चाल है, इसी का नाम बदल करके वेलोसिटी हो जाता है, वेग हो जाता है, ठीक है ना। तो वेग क्या होता है, ये दूरी जो होती है कैसी हो जाती है, सदिश के फॉर्म में, और सदिश वाली दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, विस्थापन बोलते हैं, ठीक है ना, डिस्प्लेसमेंट। तो ये हो जाता है विस्थापन अपान समय या फिर डिस्प्लेसमेंट अपान टाइम, ठीक है ना। तो इसकी भी यूनिट सेम होती है क्योंकि डिस्प्लेसमेंट भी मीटर में ही मेजर किया जाता है, तो ये भी हो जाता है हमारा मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना, यूनिट दोनों की सेम होती है। अब अभी हम लोग ग्राफ पे भी चर्चा कर लेंगे। अब आ जाइए हम देख लेते हैं एवरेज स्पीड, औसत चाल, ये क्या होती है। देखिए इसका फार्मूला होता है जितनी भी डिस्टेंस आप चल रहे हैं जितने जितने समय में, मान लो आपको ए से बी तक जाना है, जैसे यही वाला जो पहले हमने एग्जाम्पल लिया था, यहाँ से यहाँ तक जाना है, टोटल डिस्टेंस इसका क्या करोगे, 500 मीटर, 1000 मीटर, 1500 मीटर, सबको ऐड कर लोगे। टोटल टाइम कितना लगा, 5 मिनट, 5 मिनट, 5 मिनट, सबको ऐड करके डिवाइड कर दो। तो फार्मूला क्या होता है एवरेज स्पीड का, total distance travelled upon total time taken, ठीक है, कुल चली गई दूरी और भागे या भाग कर दोगे किससे, कुल समय से। तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, एवरेज स्पीड या औसत चाल। ये चीजें आप लोग याद रखेंगे, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, न्यूमेरिकल भी क्वेश्चन के पूछे जाते हैं। अच्छा, एक पॉइंट मैं याद करवा देता हूं आप लोग को, जैसे सपोज that कोई पर्सन है, ये रहा, कोई फिक्स डिस्टेंस चलता है, डिस्टेंस फिक्स है, पहले वो चला मान लो एक्स की स्पीड से, एक्स की स्पीड से ए से बी तक गया और वाई की स्पीड से बी से ए तक वापस आया, ठीक है ना। तो इस कंडीशन में इसकी जो औसत चाल होती है वो डायरेक्ट आप लोग याद रखना, एवरेज स्पीड जो हो जाती है, ये फार्मूला याद रखना, two X Y upon X plus Y, ये डायरेक्ट याद रखना, ठीक है ना। कब ये वाला फार्मूला कब लगता है आपको, कोई जो आ, कुल कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं पड़ती है। ये कब लगता है, जब एक ही रास्ते पे गया हो आदमी किसी और चाल से और वापिस आया हो किसी और चाल से, तो क्या होता है, दोनों चालों का गुणनफल का डबल और भाग कर दो चालों के योग से, ये यहाँ फार्मूला यहाँ से डायरेक्ट निकल करके आ जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ तक हमने डिस्कस कर लिया। अब देखिए ये वेलोसिटी का टॉपिक भी मैंने यहाँ पे लगा रखा है। अच्छा, इस स्लाइड को तो हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया, ठीक है। इस स्लाइड पे आ जाइए, <clears throat> यहाँ पे देखिए वेलोसिटी के बारे में हमने बता दिया, ठीक है ना। वेलोसिटी एक तरह से और भी याद किया जाता है, initial velocity plus final velocity को अगर एवरेज वेलोसिटी की बात करें तो इनिशियल में क्या वेलोसिटी थी, जब कोई बाइक स्टार्ट किए थे तब कितनी वेलोसिटी थी, और फाइनली जब वो रुकने वाला है तब उसकी कितनी वेलोसिटी है, दोनों को जोड़ के दो से भाग दे दो तो ये हमारी आ जाती है एवरेज वेलोसिटी। देखिए जो u होता है इसे हम लोग इनिशियल वेलोसिटी डिनोट करते हैं। देखिए अभी MOTION की इक्वेशन जब आप लोगों को बताऊंगा तो u v ये सब वर्ड आएंगे, तो इन्हें ध्यान रखना क्या होता है।
यू क्या होता है? इनिशियल वेलोसिटी। इनिशियल का मतलब प्रारंभिक गति। जैसे ही हम किसी ऑब्जेक्ट को मूव कराना शुरू किए तो उस टाइम जो गति होती है उसे हम लोग बोलते हैं इनिशियल वेलोसिटी, ठीक है ना। अब फाइनल वेलोसिटी को v से डिनोट करते हैं। जब ऑब्जेक्ट अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच चुका होता है और वो रुकने की कंडीशन में होता है तो उस टाइम जो वेलोसिटी होती है उसकी फाइनल वेलोसिटी कही जाती है, ठीक है। I hope यहाँ तक चीजें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। अब एक वर्ड आता है एक्सीलरेशन या फिर त्वरण, त्वरण, ठीक है ना। ये क्या होता है? आप लोगों ने देखा होगा बाइक में लगा होता है एक्सीलेटर, आपने देखा होगा बाइक को ऐसे घुमाया जाता है, एक्सीलरेट किया जाता है। एक्सीलरेट करने का मतलब होता है जिस स्पीड से कोई ऑब्जेक्ट या बाइक चल रही है उसकी स्पीड को कंटिन्यूअसली इंक्रीज करना, ये चीज कहलाती है एक्सीलरेशन, ठीक है ना। एक तरह से चेंज इन वेलोसिटी होता है, समय के साथ वेलोसिटी को चेंज कर दो। मान लो आप अपनी बाइक को 40 किलोमीटर की स्पीड से चला रहे थे और टाइम जैसे जैसे बढ़ रहा है आपने क्या किया, एक्सीलरेशन दिया और उसकी स्पीड 60 पे पहुंच गई। तो ये जो वेलोसिटी चेंज हुई है ना, 40 से सीधा 60 पहुंच गई है, कितने टाइम में पहुंची है, इसी को बोला जाता है क्या, एक्सीलरेशन, ठीक है। तो देखिए ये होता है, पहले जो वेलोसिटी थी फाइनली उसको माइनस कर दो इनिशियल वाले की। जैसे मान लो आप 60 पे पहुंच गए, 40 पे चल रहे थे, 5 सेकंड में 60 पे पहुंच गए, तो क्या करोगे, 60 माइनस 40 डिवाइडेड बाई 5, टाइम से डिवाइड कर दो। तो एक्सेलरेशन क्या होता है समझ गए होंगे, इसे स्मॉल ए से डिनोट किया जाता है। ये होता है change in velocity upon time, ठीक है। इसकी अगर यूनिट की बात करें तो ये होता है इसकी SI unit metre per second square, ठीक है ना। डिस्टेंस कितनी चली है वो मीटर और समय के स्क्वायर से भाग दे देते। कई बार तो डायरेक्ट ये यूनिट पूछ लिया गया है कि त्वरण की यूनिट क्या होती है, इकाई क्या होता है, तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होती है, ठीक है। I hope यहाँ तक चीजें अच्छे से आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अच्छा, एक दो पॉइंट हम लोग और क्लियर कर लेते हैं जो न्यूमेरिकल करने में आप लोगों को हेल्प करेगी। कई बार न्यूमेरिकल में आप देखते होंगे कि जो चाल दी होती है किलोमीटर पर आवर में होती है और कैलकुलेशन में हमें मीटर पर सेकंड की नीड होती है। तो किलोमीटर पर आवर को देखिए, किलोमीटर पर आवर को अगर हम लोग आ, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो इस डेटा को मल्टीप्लाई कर देते हैं पाँच बटा अट्ठारह से, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, मीटर पर सेकंड में, ठीक है ना। और इसका अपोजिट होता है, अगर आपको नीड है, आपको दिया हुआ डेटा मीटर पर सेकंड में है, पर आपको नीड जो है वो किसमें है, किलोमीटर पर आवर में, तो आप एटीन बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है ना। तो यहाँ से चीजें सॉल्व हो जाती हैं, ठीक। अब देखिए एक इंस्ट्रूमेंट के बारे में बहुत बार पूछा जाता है, ओडोमीटर। क्या होता है, ओडोमीटर। ये जो ओडोमीटर होता है ना, ये भी दूरी को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो बस इतना याद रखो, ओडोमीटर किसके मेजरमेंट के काम आता है, डिस्टेंस के, दूरी के मेजरमेंट के काम आता है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है तो इसलिए मैंने आप लोगों के सामने बता दिया है, ठीक है। तो अभी इतना टॉपिक तो हो गया, अब हम लोग अपना उस पर डिस्कस कर लेते हैं इनके ग्राफ पे, फिर उसके बाद क्वेश्चन पे आ जाएंगे, ठीक है ना।
तो देखिए यहाँ से ग्राफ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे हुए हैं, मैंने क्वेश्चन भी लगा रखा है, अभी आप लोग को सामने वो क्वेश्चन भी दिख जाएगा, ठीक है। देखिए क्या कह रहा है, ग्राफ डिस्टेंस और टाइम का ग्राफ कैसा बनता है। तो ये तीन कंडीशन की ग्राफ बनती है। ग्राफ आप लोगों को बनाना आता होगा। इसमें दो एक्सिस होता है, एक वाई एक्सिस को रिप्रेजेंट करता है, एक एक्स एक्सिस। जो क्षैतिज होता है इस तरह से लेटी हुई रेखा होती है, इसे हम लोग एक्स एक्सिस कहते हैं, और ये जो ऊर्ध्वाधर रेखा होती है इसे हम लोग वाई एक्स कहते हैं या वाई एक्सिस कहते हैं, ठीक है ना। तो ग्राफ बनाते टाइम जो एक्स एक्सिस है इसको हम लोग एज अ टाइम की तरह मेजर करेंगे और वाई एक्सिस को हम लोग डिस्टेंस लेंगे, ठीक है ना। अगर कहीं पे आपको इस तरह से ग्राफ दे देता है स्ट्रेट लाइन ग्राफ एक्स और वाई के बीच का, इसका मतलब होता है जितना दूरी जा रहे हैं उतना ही टाइम बढ़ रहा है। पाँच मिनट गए 500 मीटर, अगले पाँच मिनट में फिर 500 मीटर, तो कंटिन्यूअसली अगर ये स्ट्रेट लाइन ग्राफ आता है, ये वाला सीधा लाइन बनती है, तो इसे बोला जाता है यूनिफॉर्म स्पीड। अभी हमने बताया था ना आप लोगों को यूनिफॉर्म स्पीड क्या होती है, सेम टाइम इंटरवल में सेम डिस्टेंस ट्रेवल करता जाता है, तो ये ग्राफ जो बनता है बिल्कुल स्ट्रेट बनता है, ठीक है ना। किसके बीच में, टाइम और डिस्टेंस के बीच में, ये होता है हमारा यूनिफॉर्म स्पीड बोलते हैं या एक समान गति बोलते हैं, ठीक है ना। अब वहीं पे देखो क्या होता है, अगर मान लो टाइम तो धीरे धीरे चल रहा है लेकिन डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है, इस तरह से ऊपर की तरफ ग्राफ जो है हमारा ऐसे मूव करता जा रहा है, तो इस टाइप के ग्राफ को नॉन यूनिफॉर्म स्पीड बोला जाता है कि मतलब समय के साथ साथ स्पीड इक्वल नहीं है, डिस्टेंस इक्वल नहीं कवर हो रहा है, मतलब समय तो फिक्स है लेकिन डिस्टेंस जो है अलग अलग ट्रेवल होती जा रही है, डिस्टेंस बढ़ती जा रही है। पहले पाँच मिनट में 500 मीटर तो अगली बार उन्होंने 1000 मीटर चला दिया, तो ये ग्राफ जो होता है हमारा इस तरह से ऊपर की तरफ बढ़ता हुआ होता है, ठीक है। तो इसे क्या बोलते हैं, असमान गति या नॉन यूनिफॉर्म स्पीड, ठीक है। अच्छा ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। अगर डिस्टेंस और टाइम के बीच में इस तरह से एक स्ट्रेट लाइन हो जाती है, ठीक है ना, तो इसका मतलब होता है कि हमारी ऑब्जेक्ट बिल्कुल स्टेशनरी MOTION में है या फिर रेस्ट में है, कोई भी गति उसमें नहीं हो रही है, ये रेस्ट को रिप्रेजेंट करता है। जब टाइम देखो इसमें क्या है, डिस्टेंस फिक्स है, डिस्टेंस पे तो बढ़ ही नहीं रहा, डिस्टेंस अगर ऊपर जाता तो बढ़ता, लेकिन डिस्टेंस फिक्स है, बस टाइम के साथ ये चीजें चलती जा रही हैं। तो जब टाइम केवल बढ़ रहा हो, डिस्टेंस ना बढ़ रहा हो, इसका मतलब ऑब्जेक्ट खड़ा हो ना। जैसे अगर मैं अपनी पेन को ऐसे लेके खड़ा हो जाऊं, टाइम तो बढ़ता ही रहेगा लेकिन ये कहीं जा थोड़ी ना रही है, तो इस कंडीशन को हम लोग रेस्ट की कंडीशन बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये ग्राफ किसको रिप्रेजेंट करता है, रेस्ट को। स्पीड का फार्मूला हमें पता है, डिस्टेंस अपन टाइम, ठीक है। अब हम लोग वेलोसिटी टाइम ग्राफ को और देख लेते हैं। देखिए ये हमारे सामने आ गया है वेलोसिटी और टाइम का ग्राफ। इसमें क्या है देखिए, ये टाइम देखिए इसमें एक्स एक्सिस पे टाइम को ले लेना है आपको, वाई एक्सिस पे क्या ले लेना है, वेलोसिटी को, ठीक है। तो देखिए इसमें जो स्ट्रेट लाइन स्ट्रेट लाइन होती है ग्राफ की, ये सीधी रेखा होती है, ये रिप्रेजेंट किसको करती है, देखिए ये रिप्रेजेंट करती है हमारी यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन को, मतलब कि टाइम के साथ एक्सीलरेट होती जा रही है, बढ़ती जा रही है, जितना जितना टाइम बढ़ रहा है उतनी स्पीड बढ़ाते जा रहे हैं हम लोग, ठीक है ना, क्योंकि ये इधर स्पीड है, डिस्टेंस नहीं है। तो देखिए अब ये चीज ध्यान रखो, जब डिस्टेंस और टाइम की बात होगी तो ये वाली लाइनें जो बीच की होती है ना वो स्पीड को बताती हैं, लेकिन वेलोसिटी और टाइम का ग्राफ होगा तो ये बीच वाली लाइनें किसको बताएंगे, एक्सीलरेशन को बताती हैं, ठीक है ना। तो ये तो यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन हो गया, ठीक है। अब देखिए अगर यही चीजें बढ़ती जा रही हैं, इस तरह से ग्राफ बन रहा है, तो इसे बोलते हैं नॉन यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन, ठीक है। अब क्या है, अब यहाँ पे अगर देखो वेलोसिटी और टाइम का इस तरह से ग्राफ है, एक स्ट्रेट लाइन इस तरह से हॉरिजॉन्टल लाइन टाइम के एक्सिस के पैरेलल में है, तो इसे बोला जाता है यूनिफॉर्म MOTION या फिर नो एक्सीलरेशन। इसका ये मतलब है कि गाड़ी जो है एक कांस्टेंट स्पीड से चलती जा रही है, 40 के चला रहे हैं तो 40 पे ही चलती जा रही है, कोई एक्सीलरेशन नहीं है। तो क्या करोगे, समय के साथ ये स्टॉप कर देना, एकदम सीधी लाइन खींच देना, ठीक है ना। तो इस तरह से आप लोगों को पेपर में कई सारे ग्राफ रहेंगे, उसमें से आपको पहचानना पड़ता है कि कौन सा किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेकर के आप लोग देख लेंगे तो भी ये चीजें आपको याद रहेंगी, ठीक। आ जाइए हम गति के जो हमारा MOTION की इक्वेशन होती है उनको देख लेते हैं। कई बार क्या होता है, चार ऑप्शन में MOTION की इक्वेशन अलग तरीके से लिख देता है और आपसे पूछता है कि इसमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है, ठीक है। तो जो सही वाले तीन इक्वेशन है उनको हमने यहाँ पे नोट डाउन कर रखा है। तो देखिए हमने आपको पहले ही बता दिया, v होता है ऑब्जेक्ट की फाइनल वेलोसिटी, u decide करता है इनिशियल वेलोसिटी को, a जो होता है ये एक्सीलरेशन को बताता है, t जो होता है टाइम को बताता है, और s, s जो होता है डिस्टेंस को बताता है, ठीक है। तो पहला इक्वेशन क्या होता है, v is equal to u plus A T, ठीक है, स्कूल टाइम में पढ़ा होगा आप लोगों को, रिवाइज हो रहा होगा चीज़ें। और दूसरी इक्वेशन क्या होती है, s is equal to U T plus half A T square. कई बार डायरेक्ट इसी पे बेस न्यूमेरिकल आ जाते हैं, तो ये याद रखना है, यहाँ पे स्क्वायर ही होता है, ये याद रखना। थर्ड इक्वेशन होती है v square is equal to U square plus two A S. कई कई जगह इसको घुमा करके लिख देगा, कैसे, ये लिख देगा v square two A S को इधर लाके माइनस कर देगा, माइनस टू ए एस तो is equal to U square. तो कंफ्यूज नहीं होना है, इसको ऐसे भी याद किया जाता है कि v square minus two A S is equal to U square, ठीक है ना। तो ये तीन गति के समीकरण है जिसको हमने देख लिया है, ठीक है, आप लोग इसे याद रखेंगे। अब आ जाते हैं, वीडियो वैसे लंबी हो रही है, बस कुछ क्वेश्चन है इनको फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। कॉन्सेप्ट अगर क्लियर हो रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, क्या कह रहा है, दी, दिए गए दूरी समय, डिस्टेंस और टाइम का ग्राफ है। देखो एक्स एक्सिस पे टाइम है, इस पे डिस्टेंस है। अभी मैंने बताया, बताओ स्ट्रेट लाइन किसको रिप्रेजेंट करता है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ में। मैंने बताया था ना, अगर टाइम के पैरेलल में डिस्टेंस एकदम है, दूरी बढ़ ही नहीं रही है, बस समय बढ़ रहा है, तो ये अभी जैसे ये दूरी कहीं नहीं जा रहा है, ये समय बढ़ रहा है केवल, समय तो बढ़ता रहता है, तो इसे हम लोग बोलते हैं बिल्कुल स्थिर की उसमें है, पिंड जो है स्थिर अवस्था में है, ठीक है ना, ये विरामा अवस्था पर पिंड है, ये वाला इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। ये नहीं होगा, चल पिंड जो है विरामावस्था में, ये वाला इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। आ जाइए एक आधी क्वेश्चन और है, इन्हें फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं।
देखिए अभी जो मैंने बताया था ये उसी पे क्वेश्चन है कि कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा गति का समीकरण नहीं है। तो तीनों समीकरण हमने याद करा दिए। देखिए पहला ही देखिए S equal to U T plus half A T cube दे रखा है, क्यूब का कोई फार्मूला ही नहीं होता, तो यही इसका आंसर हो गया। हमारा हाफ ए टी स्क्वायर होता है जो हमने याद किया है, ठीक है। तो ये इसका रॉन्ग वाला, गलत वाला ही पूछा था, तो ये वाला इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आ जाओ, कुछ न्यूमेरिकल्स हैं जिनको हम लोग किसी नेक्स्ट वीडियो में ले लेंगे, ठीक है। अब देखिए क्या कह रहा है, सौरमंडल ग्रहों की गति संरक्षण का उदाहरण है। सौरमंडल में जो ग्रह होते हैं वो कोणीय गति के संरक्षण पे काम करते हैं, ये रहा एंगुलर मोमेंटम पे, ठीक है। तो ये तीसरा इसका ऑप्शन सही हो जाएगा। ये आ गया, सॉरी आ जाओ। अब देखिए ये एक अच्छा सा क्वेश्चन है, इसको देख लो। अब मैं एक चीज ये बता देता हूँ, अगर हम चाल की बात करें, चाल बराबर होता है दूरी बटा समय, ठीक है ना। इसका मतलब ये होता है कि अगर जितनी दूरी बढ़ेगी और समय अगर कांस्टेंट है तो दूरी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा चाल, जितनी ज़्यादा दूरी उतनी ज़्यादा चाल, ठीक है ना। अगर इसका उल्टा होता है, पता चले समय तो ज़्यादा लग गया पर दूरी हमने कम ट्रेवल करी, तो इसका मतलब हम लोग कम स्लो स्पीड में गए हैं ना। मान लो हमने एक घंटे में केवल 500 मीटर ही ट्रेवल किया, वहीं कोई दूसरा पर्सन है वो एक घंटे में डेढ़ किलोमीटर ट्रेवल कर लिया, तो जो डेढ़ किलोमीटर गया इसका मतलब उसकी चाल ज़्यादा रही होगी, है ना। तो उसी बेस पे ये क्वेश्चन है, कह रहा है कि चार कारें हैं ए बी सी डी, ठीक है ना, इनकी स्थित सड़क पर चल रहे हैं और उनका दूरी बनाम समय आलेख नीचे दिया गया है, दूरी और समय का ये ग्राफ दे रहा दे रखा है, तो इसमें पूछ रहा है आपसे क्वेश्चन। तो देखिए ये रहा, जैसे बी की बात करें अगर हम लोग, यहाँ पे बी देखिए, ये बी है, कार बी है, ठीक है ना। ये समय यहाँ तक चला पर दूरी कितनी चली है, केवल इतनी चली है, समय तो ज्यादा लिया हुआ है इन कंपेरिजन टू अदर। देखो इसका समय यहीं रुक गया, इसका समय और कम है, इसका समय और कम है, है ना। देखिए समय वाला यही एक्स एक्सिस है, तो समय जो ज्यादा लेगा और दूरी कम चलेगा, इसका मतलब उसकी चाल क्या होगी, सबसे धीमी होगी। इसका मतलब ये जो कार बी है इसकी चाल जो होगी सबसे धीमी होगी, धीमी चाल होगी, ठीक है ना। और देखिए वहीं अगर हम सी की बात करें, उसने समय सबसे कम लिया है, यहीं पे समय खत्म इसका, और लेकिन दूरी देखो यहाँ तक चल चुकी है, तो ये सबसे स्पीड इसकी ज्यादा होगी। तो अब देख लेते हैं, पहला ऑप्शन कार ए का डी से तेज है, बताओ ए डी से तेज थोड़ी है, डी ऊपर है, कम समय में ज्यादा चल रही है तो डी तेज है, तो ये आंसर गलत हो गया। इसने क्या पूछा, सही कथन चुनना है, ठीक है। कह रहे कार बी सबसे धीमी है, हाँ ये सबसे धीमी है, सबसे ज्यादा समय ले रही है और सबसे कम दूरी कर रही है, ट्रेवल कर रही है, तो यही करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अगला भी डिस्कस कर लेते हैं, कार डी कार सी से तेज है, डी सी से थोड़ी ना तेज है, सी तेज है, क्योंकि ये कम समय में ज्यादा दूरी चली हुई है, तो ये भी गलत हो गया। कार सी सबसे धीमी है तो उल्टा लिख दिया, सबसे तेज है, ठीक है ना। I hope आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, ठीक। तो और कुछ क्वेश्चंस बचे हैं, अच्छा देखिए एक और क्वेश्चन अच्छा सा है, इसलिए इसको डिस्कस कर लेते हैं। टाइम तो ज़्यादा हो गया लेकिन हम लोग इसको डिस्कस कर लेते हैं। कह रहा है एक कण है त्रिज्या आर के एक वृत्ताकार पथ पे गति कर रहा है, अर्धवृत्त मतलब सेमी सर्कल होने के बाद विस्थापन पूछा है। देखो ये क्या है, एक कोई कण है, ठीक है, यहाँ से चला, सेमी सर्कल बनते ही ये रुक गया। अब यहाँ से यहाँ तक विस्थापन क्या होता है, यहाँ से ए से लेकर फाइनल कहाँ हुआ, ये मान लो डी पे हुआ, तो इनके बीच की जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होती है वही क्या होती है, विस्थापन होती है। तो ये डायरेक्टली कितना जाएगा, ये डायामीटर के बराबर होगा, और डायामीटर कितना होता है, अगर आर रेडियस है तो ये भी आर होगा इधर भी, तो टू आर टोटल इसका जो डिस्प्लेसमेंट या विस्थापन हुआ कितना हो गया, आर प्लस आर मतलब टू आर. तो ये रहा सी ऑप्शन, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। और अगर इसके डिस्टेंस की बात करें ए से डी तक की, तो पूरे पेरीमीटर होता है two pi R, two pi R होता है, आधा चला है तो टू कट जाएगा तो पाई आर इसकी डिस्टेंस हो जाएगी, जो कि पूछा नहीं है, हमने आपको बता दिया है, पर डिस्टेंस हो जाएगी, ठीक है ना। और भी कोई क्वेश्चन है, ये देखिए अब ये रॉकेट का क्वेश्चन है, इसका ये हम लास्ट रखते हैं, काफ़ी टाइम हो गया है। देखिए कह रहा है रॉकेट जो होता है हमारा किसके संरक्षण पे काम करता है, तो ये संवेग संरक्षण पे काम करता है। संवेग क्या होता है, P is equal to M into V होता है। किसी भी ऑब्जेक्ट का मास को उसकी वेलोसिटी से गुणा करा दो तो उसे संवेग बोला जाता है। तो रॉकेट जो होता है हमारा संवेग संरक्षण पे काम करता है, ठीक है। तो इस वीडियो को हम लोग यहाँ तक रखते हैं, बाकी कुछ और क्वेश्चन है ये आप लोग देख लीजिए, आप खुद से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आसान है। देखिए जड़त्व का नियम किसका होता है, स्थिति के परिवर्तन का विरोध करता है, ये ऑप्शन कर लेंगे। और क्या है, न्यूटन के गति का तीसरा नियम जो होता है क्या होता है, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम होता है ना, ये दोनों ऑब्जेक्ट के काम करता है, जिस पे लगता है और जिसके द्वारा लगाया जाता है। तो इसका सदैव भिन्न वस्तुओं पे विपरीत दिशा में कार्य करता है, इसका बी ऑप्शन हो जाएगा। जल्दी जल्दी इसको कर लो, ये दो क्वेश्चन थे, आप लोग इसको भी ट्राई कर लेना, ठीक है। Okay, thank you so much, इसको यहीं तक रखते हैं, फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Okay, bye bye, take care.